prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. आज एक कार्यक्रम के दौरान गृह निर्माण मंत्री Jitendra Awhad ने बताया कि जनता को Torrent Power का बिल जो भेजा जा रहा है, लोग उसे ज़्यादा बता रहे हैं कि उनका ज़्यादा बिल आ रहा है, मगर Torrent Power के अधिकारियों से मीटिंग करके और मंत्रालय में भी इसकी शिकायत के बाद ये फैसला लिया गया है कि महावितरण यानी कि M S E D C L का बिल जो बकाया है वो अलग से भेजा जाएगा और Torrent Power का जो बिल बकाया है वो अलग से भेजा जाएगा। तब लोगों को समझ में आएगा कि Torrent Power का बिल कितना आ रहा है और महावितरण का जो बकाया बिल है वो कितना है। वहीं बातचीत के दौरान गृह निर्माण मंत्री Jitendra Awhad ने यह भी कहा कि मुम्ब्रा शहर में जो पानी की समस्या है वो भी काफ़ी हद तक दूर की जा रही है। गांव देवी इलाके में भी पंप सम्प का काम चालू है। इसके अलावा अलमास में भी अब पानी की किल्लत दूर हो रही है। इसी तरह से आज Torrent Power और पानी को लेकर गृह निर्माण मंत्री Jitendra Awhad ने क्या कहा है, सुनिए।
मैं आपके माध्यम से फिर मुम्ब्रा को ये भी बताना चाहता हूँ कि आपके दिल में जो बिल के बारे में शंका थी कि बिल बड़ा क्यों आता है, लाइट बिल, तो उसमें आपकी जो M S E D C L में मीन M S E B के टाइम जो आपने जो पेंडिंग बिल रखा था वो ऐड होके आता था टोरेंट में, इसलिए आपको लगता था कि टोरेंट का बिल बड़ा है।
Light bill light bill के बारे में।
हमने टोरेंट को बहुत डराया है, धमकाया है। अब हमने मंत्रालय में भी कंप्लेंट की है। अब जाके टोरेंट का बिल अलग आएगा और एम एस अलग आएगा, ताकि आपको ये समझ में आएगा कि M S E D C L का कितना पेंडिंग है और टोरेंट का बिल क्या है। अलमास में सैनिक नगर तक बड़े दिनों से आ, पानी की समस्या थी। आज मुझे इस बात की खुशी है कि अब एक भी बिल्डिंग अलमास की ऐसी नहीं है जिसको पानी नहीं मिलता। यही बात गांवदेवी में होगी। जो संप और पंप हमने शुरू किए थे, चांद नगर का पानी का मसला खत्म हुआ, अमीनाबाद का पानी का मसला खत्म हुआ, एम एम वैली का पानी का मसला खत्म हुआ, सुकून हाइट्स का हुआ, ग्रेस का हुआ। अब दो इलाके हैं, एक सुमति देवी स्कूल है, उसके आजू बाजू का एरिया वो आठ दस दिन में ख़त्म हो जाएगा। गांवदेवी में जहां पानी बेचा जाता है वह मुद्दा और दस दिन में पूरा खत्म हो जाएगा, सबके घर में पानी जाएगा।